Hello everyone, welcome to OnlyIAS। आप सभी को OnlyIAS परिवार की ओर से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी और मैं ये विश करता हूँ कि आपकी प्रिपरेशन इसी तरह से कंटिन्यू रहे और आप सभी अपने टारगेट को सही समय से अचीव करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस करंट अफेयर्स के लेक्चर को, जहाँ पर हम आईआर से रिलेटेड करंट इश्यूज को डिस्कस करते हैं और साथ में इन टॉपिक से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी अच्छे से समझते हैं। तो इस वीक हमें टोटल तीन इश्यूज डिस्कस करने हैं। पहला इशू है नेपाल में न्यू गवर्नमेंट का फॉर्मेशन। अब न्यू गवर्नमेंट के फॉर्मेशन से नेपाल और भारत के संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको हम देखेंगे। साथ में हम देखेंगे नेपाल और इंडिया के रिलेशन किस प्रकार के रहे हैं, ऐतिहासिक बैकग्राउंड क्या रहा है, नेपाल हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, दोनों देशों के बीच कहाँ पर चैलेंजेस हैं और इनका सॉल्यूशन किस प्रकार किया जा सकता है। दूसरा इशू जो हमें डिस्कस करना है वो यूनाइटेड नेशन का 2593 रेजोल्यूशन है। अभी रिसेंटली ये न्यूज में इसलिए आया है क्योंकि तालिबान गवर्नमेंट के द्वारा महिलाओं को हायर एजुकेशन में जाने से रोक दिया गया है, प्रतिबंधित कर दिया गया है। तो इसीलिए यूनाइटेड नेशन का 2593 रिजोल्यूशन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद तीसरा इशू जो हम डिस्कस करेंगे वो है इंडो ऑस्ट्रेलिया ट्रेड पैक्ट। ये 29 दिसंबर से लागू हो चुका है, इन्फोर्स हो चुका है। तो ऐसे में इसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। साथ में हम जानेंगे कि आखिर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स क्या होते हैं, तो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इसको डिस्कस कर लिया जाएगा। हालाँकि हमने इसको एडिटोरियल डिस्कशन में भी देख लिया है, तो बाकी के जो डिस्कशन हैं जो एडिटोरियल में नहीं हुए थे उस चीज को मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ। OnlyIAS की तरफ से 2024 के एस्पायरेंट्स के लिए न्यू बैचेस लॉन्च कर दिए गए हैं। अब ये बैच आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल रहेंगे अगर आप 2024 को टारगेट कर रहे हैं। इसमें हम आपको टोटल 4 फेज में प्रिपरेशन कराते हैं। पहला होता है बेसिक फेज, जहाँ पर हम आपको एनसीईआरटी, सीसेट और आपके जो स्मॉल डाउट्स हैं उनको क्लियर करते हैं। सेकेंड फेज में हम आपको एडवांस फाउंडेशन कोर्स कराते हैं, जहाँ पर आपको स्टैटिक पोर्शन के साथ साथ करंट अफेयर्स के इश्यूज को भी कराया जाता है और आपको बहुत सारे weekly test and monthly test के माध्यम से प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग बनाने का भी प्रयास किया जाता है। ये जो हमारे कोर्स हैं इसके सभी फेजेस में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करके इसमें इंक्लूड कर देते हैं, सो डेट आप एक पर्टिकुलर टॉपिक को या फिर एक सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से पढ़ पाएं। फेज 3 में हम आपका पूरा फोकस प्रीलिम्स पे करवाते हैं क्योंकि ये प्रीलिम्स का टाइम होता है, और फेज 4 में आपको मेंस की प्रिपरेशन कराई जाती है। अगर हम एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो यहाँ UPSC इंश्योरेंस की फैसिलिटी हम आपको प्रोवाइड करते हैं। इसके अंतर्गत यदि आप इस फाउंडेशन कोर्स को कंप्लीट कर लेते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपका कोऑपरेशन OnlyIAS के साथ समाप्त हो जाएगा।
इन फ्यूचर आपको जब भी OnlyIAS की जरूरत पड़ेगी तो पूरी टीम आप लोगों की सहायता के लिए उपलब्ध रहेगी। इसके अलावा हम आपको 21 जीएस के बुकलेट्स हार्ड कॉपी में आपके घर पे भी डिलीवर करा देते हैं, तो आपको मटेरियल को लेकर भी कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं रह जाती। तो अगर आपको इस बैच को ज्वाइन करना है और फर्दर कोई क्वेरी है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर, और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। चलिए वापस आते हैं और समझते हैं इंडिया नेपाल रिलेशन को। तो रिसेंटली हुआ क्या है, कंटेक्स्ट ये है, पुष्प कमल दहल जिसको प्रचंड कहा जाता है, ये नेपाल के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं। अब इससे श्योरली इंडिया और नेपाल के रिलेशन पर प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि एक पॉलिटिकल लीडर का एक ओरिएंटेशन होता है, एक अप्रोच होता है। तो नेपाल के लीडर अक्सर या तो प्रो इंडिया रहते हैं या फिर प्रो चाइना रहते हैं। तो इस प्रकार इंडिया के रिलेशन पे भी यहां प्रभाव पड़ने वाला है। नेपाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, अक्सर आपने एक कहावत सुनी होगी कि आप कुछ भी बदल सकते हैं लेकिन अपने पड़ोसियों को नहीं बदल सकते, और पड़ोसियों को चूंकि आप बदल नहीं सकते इसलिए उनके साथ संबंध आपको बनाने ही होते हैं, चाहे वो किसी भी तरीके से आप बनाएं, लेकिन संबंध तो बनाने ही होंगे। अगर हम इसी को इंडिया नेपाल पर अप्लाई करें तो नेपाल हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, और नेपाल के साथ हमारे संबंध बहुत अच्छे रहे हैं। यहाँ पर हमारे फ्रेंडशिप रिलेशन भी अच्छे रहे हैं, हमारे सिटीजन वहां चले जाते हैं बिना किसी, आ, पासपोर्ट के, नेपाल के सिटीजन इंडिया में आ जाते हैं, तो इस तरीके का फ्री मूवमेंट भी है। हम लिंग्विस्टिक कल्चरल जो, आ, हमारी कॉमन कॉमैलिटीज हैं, है ना, मतलब कॉमन कल्चर है, कॉमन लिंग्विस्टिक बेसिस भी वहां पर देखे जाते हैं। तो इन सारी चीजों को हम यहाँ पे, आ, अच्छे संबंधों के रूप में देखते हैं। उसके बाद आप देखेंगे हमारे कॉमर्शियल रिलेशन भी काफ़ी अच्छे हैं, इकोनॉमिक टाइज भी काफ़ी अच्छी हैं नेपाल के साथ, और पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट भी होता रहता है। तो इस कंटेक्स्ट में नेपाल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए, एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो 2016 में पूछा गया था। अब ये सीधे इंटरनेशनल रिलेशन से तो नहीं है, बट यहाँ पर जो कम्युनिटी रह रही है नेपाल में, उन कम्युनिटी से क्वेश्चन पूछ दिया गया है, ठीक है। तो जैसे कुर्द के बारे में पूछ दिया, ये बांग्लादेश के हैं, मधेशी पूछ दिया, ये नेपाल के हैं, रोहिंग्या पूछ दिया, म्यांमार के हैं। अब आपको इसमें करेक्ट बताना है कि कौन सा पेयर करेक्ट है। ये 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, तो आप मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। चलिए लेक्चर को आगे जैसे हम आगे बढ़ाते जाएंगे आपको ये आंसर अपने आप मिल जाएगा, ओके। चलिए, सो हिस्टोरिकल रिलेशन अगर हम देखें इंडिया और नेपाल के बीच में, तो इसका जो बेडरॉक है, मतलब मूलभूत सिद्धांत है, मूलभूत आधार है, वो India Nepal treaty of peace and friendship 1950 है।
इस ट्रीटी के द्वारा बहुत सारे ऐसे प्रोविजन किए गए जो इंडिया और नेपाल के संबंधों को मजबूत बनाने में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। जैसे इस फ्रेंडशिप ट्रीटी के द्वारा हम क्या करते हैं, नेशनल ट्रीटमेंट को एक्सटेंड कर देते हैं। नेशनल ट्रीटमेंट को एक्सटेंड करने का मतलब है कि जैसे इंडियन सिटीजन अगर नेपाल में जाएंगे तो नेपाल में उन्हें सिटीजन की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। उसी तरीके से अगर नेपाली सिटीजन इंडिया में आते हैं तो हम उन्हें अपने सिटीजन की तरह ही ट्रीटमेंट देंगे, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है दो देशों के रिलेशन को बेहतर करने के लिए। उसके अलावा आप नेपाल में देखेंगे तो हमारे कल्चरल टाइज भी रहे हैं, जैसे कि बुद्धा का बर्थ प्लेस आपको नेपाल में देखने को मिलता है। अब बुद्ध का बर्थ प्लेस कौन सा है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो ये हमारे रिलेशन है, कल्चरल एंड रिलीजियस बिलीफ दोनों शेयर करते हैं आपस में। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आप अपने मेंस में यूज कर सकते हैं, आप अपने इंट्रोडक्शन में यूज कर सकते हैं, वो है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का एक कोट। अब नेपाल के इंपॉर्टेंस को बताने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कहा कि भारत और नेपाल के संबंध रोटी और बेटी के रिश्ते जैसे हैं, ठीक है। रोटी और बेटी के रिश्ते का मतलब है कभी हम उनके यहाँ चले जाते हैं, कभी हम, वो हमारे यहाँ आ जाते हैं। हमारे संबंध इतने बेहतर हैं कि दोनों जगह शादी विवाह भी होते हैं एक दूसरे के साथ। तो रोटी बेटी का संबंध है हमारा, ठीक है। तो ये हिस्टोरिकल रिलेशन हो गए। इसके बाद अगर आप स्ट्रेटेजिक पर्सपेक्टिव से नेपाल को देखने की कोशिश करें तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि नेपाल की स्थिति दो बड़ी पावर्स के बीच में है। So it is like a buffer state. जैसे अगर आप मैप में देखें तो इधर चाइना आपको दिखाई देगा और यहां पर इंडिया दिखाई देगा, और नेपाल इन दोनों के बीच में है। तो दो शक्तियों को विभाजित करने का काम इसके द्वारा किया जा रहा है, इसीलिए हम इसको बफर स्टेट कहते हैं। नेपाल की लोकेशन अगर हम प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी थोड़ा देखने की कोशिश करें तो ये हमारे पांच स्टेट के साथ सीमा को साझा करता है, जिसमें सबसे पहले है उत्तराखंड, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद बिहार, देन वेस्ट बंगाल और इधर सिक्किम। पांच राज्यों के साथ ये अपनी सीमा को साझा करता है और नेपाल तीन तरफ से भारत से घिरा हुआ है। स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस इसका काफी ज्यादा हो जाता है भारत की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि नेपाल चूंकि एक लैंडलॉक्ड कंट्री है इसलिए वो हाईली डिपेंडेंट है इंडिया के ऊपर। ऐसे में यदि नेपाल का ओरिएंटेशन चाइना की तरफ चला जाए तो चाइना के माओइस्ट भारत के माओइस्ट को प्रभावित कर सकते हैं और नेपाल का मिसयूज किया जा सकता है भारत में आतंकी गतिविधियों को बढ़ाने के लिए। तो अगर हमें अपनी नेशनल सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करना है, इसे मजबूत करना है, तो नेपाल के साथ हमारे बेहतर संबंध होना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक्सटर्नल पावर इसका मिसयूज कर सकती है, ठीक है। ये हो गया स्ट्रेटेजिक व्यू। देन अगर हम और बात करें economic, defence and other relation कैसे रहे हैं, तो नेपाल भारत का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा करते हैं नेपाल में, चूँकि भारत तो नेपाल के सामने बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था है। ऐसे में भारत के जो उद्योगपति हैं वो नेपाल में जाकर इंडस्ट्रीज को सेटअप करते हैं, वहाँ के लोगों को रोजगार देने का काम करते हैं। तो इकोनॉमिक जो टाइज हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हमारी मजबूत रही हैं इस कंट्री के साथ। उसके बाद लैंडलॉक की हमने बात करी ली है कि लैंडलॉक कंट्री है, इसलिए ये दो ही तरीके से समुद्र तक पहुंच सकती है। मतलब नेपाल को अगर मान लीजिए अपने प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करना है तो या तो वो इंडिया के पोर्ट्स के थ्रू कर सकता है या फिर चाइना के पोर्ट्स के थ्रू कर सकता है। लेकिन देखिए चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना से इनको अगर एक्सपोर्ट करना है तो बहुत लंबा रूट ट्रेवल करना पड़ेगा, साउथ चाइना सी तक इनको पहुंचना पड़ेगा। और साउथ चाइना सी तक अगर ये पहुंचेंगे तो इनका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगा, तो इसलिए ये इंडिया पर ज्यादा डिपेंडेंट है। लेकिन यहां पर एक एस्पेक्ट और निकल कर आता है, जैसे चाइना एक स्ट्रेटजी फॉलो कर रहा है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स। तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के माध्यम से वो बांग्लादेश में भी अपना प्रभाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर एक चिटगोंग बंदरगाह है, उसको भी कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो चाइना अपने रूट को शॉर्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसे में नेपाल अगर चाइना की तरफ जाता है तो वो भी अपने शॉर्ट डिस्टेंस के माध्यम से बांग्लादेश के पोर्ट के थ्रू अपना एक्सपोर्ट को कर पाएगा। तो इसीलिए चाइना के प्रभाव को कम करना भी भारत के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि चाइना भारत के पड़ोसी देशों को अपने फेवर में ले सकता है और ये भारत के लिए सीधी-सीधी चुनौती होगी। ओके, तो आई होप कि आपको इंपॉर्टेंस समझ में आ रहा है नेपाल का। उसके बाद यदि हम बात करें तो इंडियन गवर्नमेंट ने नेपाल में बहुत सारे डेवलपमेंट असिस्टेंस भी दिए हैं। जैसे नेपाल में जब अर्थक्वेक आता है तो भारत वहां सपोर्ट करता है, ह्यूमन रिसोर्स वहां पर प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है, उनकी मदद के लिए। उसके बाद अगर हम डिफेंस कोऑपरेशन की बात करें तो हम नेपाल की आर्मी का मॉडर्नाइजेशन करने में भी सहायता करते हैं, उनको इक्विपमेंट्स प्रोवाइड कराते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं। इवन आप देखेंगे तो भारत में बहुत सारे नेपाल के जो सिविल सर्विसेज के जो लोग होते हैं, जो कैंडिडेट होते हैं, वो भारत में आकर ट्रेनिंग भी लेते हैं, ठीक है। तो हमारे जो रिलेशन है नेपाल के साथ वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। उसके बाद चैलेंजेस की बात करें, दोनों देशों के बीच कहाँ-कहाँ चुनौतियां उपलब्ध हैं, तो सबसे पहले दोनों देशों में कुछ बाउंड्री डिस्प्यूट आ जाते हैं, ठीक है। बाउंड्री डिस्प्यूट में दो डिस्प्यूट यहां मेन है। पहला तो हो गया काला पानी डिस्प्यूट। देखिए काला पानी डिस्प्यूट है क्या बेसिकली, जब ब्रिटिशर्स भारत में रहते थे तो उन्होंने नेपाल के साथ एक संधि की थी और इस संधि के माध्यम से उन्होंने ये बताया कि जैसे ये नेपाल है, नेपाल का वेस्टर्न बॉर्डर कौन सी नदी से होगा, काली नदी से ईस्ट में नेपाल का बॉर्डर रहेगा, ठीक है। तो यहां काली नदी जैसे ये आ रही है, तो काली नदी के ईस्ट में जितनी भी टेरिटरी है वो नेपाल की रहेगी और इसके वेस्ट में जो भी टेरिटरी है वो इंडिया की रहेगी। अब प्रॉब्लम ये आती है कि इंडिया तो ये बोलता है कि जो हमारी काली रिवर है उसका ओरिजिन कहाँ से होता है, उसका ओरिजिन होता है लिपुलेख से। जबकि नेपाल क्या कहता है, नेपाल कहता है कि इसका ओरिजिन होता है काला पानी से। अब दोनों चीजों में ये प्रॉब्लम आ रही है और इसीलिए नेपाल लिपुलेख और काला पानी दोनों ही क्षेत्रों को अपना हिस्सा मानता है। लेकिन ऐसा इंडिया होने नहीं देगा, क्योंकि संधि के अनुसार आपका क्षेत्र तो ईस्ट वाला है ना, तो इससे जो वेस्ट में क्षेत्र हैं लाइक काला पानी हो गया, लिपुलेख हो गया, ये सब तो हमारे क्षेत्र हैं, तो ये एक डिस्प्यूट बनता है। और दूसरा यहाँ डिस्प्यूट बनता है सुस्ता डिस्प्यूट। देखिए सुस्ता भी बेसिकली एक क्षेत्र है बिहार के चंपारण क्षेत्र में, और इस क्षेत्र का डिस्प्यूट इसलिए आता है क्योंकि यहाँ पर एक रिवर है गंडक। तो बेसिकली डिस्प्यूट ये निकल कर आता है, गंडक रिवर अपना कोर्स चेंज करती रहती है। तो एक टाइम पर ये जो सुस्ता प्लेस है वो ईस्ट में स्थापित हुआ करता था, ठीक है। नेपाल ये बोलता है कि ये जो प्लेस है सुस्ता, ये एक टाइम पे गंडक नदी के ईस्ट में उपस्थित था, लेकिन चूंकि गंडक नदी ने अपने कोर्स को चेंज कर लिया, मतलब गंडक नदी अब इस तरीके से बहती है ऐसे, तो ये जो प्लेस है ये कहां पर आ गया, ये गंडक नदी के वेस्ट में आ गया, और वेस्ट में आने की वजह से इंडिया इसको अपना पार्ट मानता है, ऐसा नेपाल कहता है, ठीक है। लेकिन अब एक्चुअल में ऐसा है कि नहीं है, ये दोनों देशों के बीच में प्रॉब्लम बना हुआ है। तो इसी चीज को हम कहते हैं टेरिटोरियल डिस्प्यूट या फिर बाउंड्री डिस्प्यूट। तो ये दो डिस्प्यूट आप लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगली बात करें तो अलग चैलेंज बन के आता है चाइना की क्लोजनेस विद नेपाल। अब चाइना नेपाल के काफ़ी ज़्यादा क्लोज आने की कोशिश कर रहा है। मैंने आपको प्रॉब्लम बताई थी कि अगर चाइना नेपाल में अपनी प्रेजेंस को बढ़ाता है तो ये भारत के लिए सीधी सीधी चुनौती होगी, क्योंकि नेपाल का मिसयूज किया जा सकता है भारत में आतंकी गतिविधियों को बढ़ाने के लिए। ओके, नेक्स्ट थिंग अगर हम बात करें, दोनों के बीच में प्रॉब्लम है मधेसी कम्युनिटी को लेकर। मधेसी कम्युनिटी बेसिकली तराई रीजन के साउथ में रहने वाले लोग हैं जो नेपाल में रहते हैं, और साथ में ये बिहार में भी देखने को मिलते हैं। तो ऐसे में नेपाल क्या बोलता है, नेपाल ये बोलता है कि भारत नेपाल के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करता है मधेशी के मुद्दे पर। भारत की, भारत के ऊपर ये आरोप लगाए जाते हैं नेपाल के द्वारा कि मधेसी कम्युनिटी के माध्यम से आप नेपाल की राजनीति में हस्तक्षेप करने का प्रयास कर रहे हो, जो कि हमारी सॉवरेनिटी के अगेंस्ट है। तो ये भी एक प्रॉब्लम बनी हुई है दोनों कंट्रीज के बीच में, और ये माइग्रेशन वाली प्रॉब्लम है बेसिकली। उसके बाद ओपन बॉर्डर की वजह से भी कुछ चैलेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। जैसे ओपन बॉर्डर की वजह से जो पाकिस्तान के एजेंट्स हैं, पाकिस्तान के टेरर ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो भारत में प्रवेश कर जाते हैं और भारत में आतंकवादी गतिविधियों का प्रसार करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे कुछ मेन चैलेंजेस हैं।
अगर हम वे फॉरवर्ड की बात करें तो इंडिया को नेपाल के साथ बेहतर संबंध बनाने के लिए क्या करना चाहिए? देखिए, इंपॉर्टेंस तो आप लोगों ने समझ ही लिया है। तो सबसे पहले हमें फोकस बेस्ड अप्रोच को अपनाना चाहिए नेपाल के साथ। सर, फोकस बेस्ड अप्रोच का मतलब ये होता है कि आप जितने भी प्रोजेक्ट्स चला रहे हैं नेपाल में, अब देखिए ये आपके लिए एक होमवर्क भी है कि आप इंडिया के द्वारा नेपाल में चलाए गए प्रोजेक्ट्स को मार्क करेंगे जो रिसेंटली इंडिया ने लॉन्च किए हैं, ठीक है। तो इन प्रोजेक्ट्स को आप टाइम बाउंड मैनर में कंप्लीट करिए, ये आपको कंक्लूजन में लिखना है, तभी आपका विश्वास बढ़ेगा, नेपाल आपके ऊपर विश्वास करेगा कि टाइमली सभी चीजों को यहाँ कंप्लीट किया जा रहा है। उसके बाद नेबर फर्स्ट पॉलिसी को आप और ज्यादा मजबूत करिए, आप प्राथमिकता के साथ नेपाल के साथ संबंध बनाने का प्रयास करिए। उसके बाद आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में भी कोऑपरेशन कर सकते हैं, लाइक जैसे आप कोई उपग्रह पर प्रक्षेपित कर दें, उपग्रह को लॉन्च कर दें नेपाल के लिए, तो उस तरीके की सुविधा भी आप नेपाल को देकर उसको अपने फेवर में ले सकते हैं। सो इस तरीके की कुछ चीजें हैं जो आपको कंक्लूजन में लिखनी है। तो ये टॉपिक आपका यहाँ कंप्लीट होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, यूएनएससी रेजोल्यूशन 2593। अब ये रेजोल्यूशन हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आप देख लीजिए, क्वेश्चन 2009 में ये क्वेश्चन पूछा था। अब ये डायरेक्टली रेजोल्यूशन तो से तो नहीं है, लेकिन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के स्ट्रक्चर को लेकर है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में 5 परमानेंट मेंबर होते हैं और 10 नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, जिसको जनरल असेंबली से कितने साल के लिए चुना जाता है। तो इसका क्या आंसर है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो यूएनएससी के बारे में अगर कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो वो हमें इसी कारण पढ़नी चाहिए, क्योंकि इससे भी क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए अब इस रेजोल्यूशन की बात करें 2593, तो कंटेक्स्ट मैंने बता ही दिया, ये इसलिए आया है क्योंकि अभी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा तालिबानी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया गया है, उनके ऊपर इंडिया का बयान आया है कि भारत इस चीज को फेवर नहीं करता कि तालिबानी गवर्नमेंट विमेन को एजुकेशन या फिर यूनिवर्सिटी में एंटर ना होने दे, ठीक है। अब देखिए रेजोल्यूशन 2593 क्या है, इस रेजोल्यूशन को 30 अगस्त 2021 में एक्सेप्ट किया गया था और ये वही डेट है जब तालिबानी गवर्नमेंट ने अफगानिस्तान को टेक ओवर कर लिया था और वहां की जो ओरिजिनल गवर्नमेंट है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, उसको खत्म कर दिया गया था, ठीक है। अब यहां इस रेजोल्यूशन के माध्यम से क्या-क्या चीजें एक्सेप्ट की गई थी। सबसे पहली बात तो ये बोली थी कि अफगानिस्तान की टेरिटरी का प्रयोग आप किसी भी दूसरे देश के ऊपर अटैक करने के लिए नहीं करने देंगे, ठीक है। तालिबानी गवर्नमेंट को यहां पर यह बोला गया था, क्योंकि देखिए आप जानते ही होंगे कि अफगानिस्तान एक ऐसी कंट्री है जो लंबे समय से टेररिज्म से प्रभावित रही है। तो ऐसे में अगर तालिबान इस कंट्री को टेक ओवर करते हैं तो यहाँ आतंकवादी गतिविधियों के बढ़ने की संभावना है और जो आसपास के देश हैं वो इस आतंकवादी गतिविधियों के कारण सीधे-सीधे प्रभावित होंगे। तो इस रेजोल्यूशन में पहली बात तो यही की गई कि आप अपनी टेरिटरी को मिसयूज नहीं होने देंगे टेररिज्म के लिए, ठीक है। दूसरी चीज, आप अपनी टेरिटरी में कभी भी किसी भी टेररिस्ट को शेल्टर नहीं देंगे, उनको आश्रय नहीं देंगे और ना ही आप अपनी टेरिटरी को टेररिस्ट के ट्रेनिंग के लिए यूज करने देंगे। ओके, अगली इंपॉर्टेंट बात जो इस रेजोल्यूशन में की गई वो ये है कि आप यहाँ पर विमेन्स के राइट को प्रोटेक्ट करेंगे और साथ में ह्यूमन राइट को भी प्रोटेक्ट करने का काम करेंगे। ऐसा ना हो कि तालिबानी गवर्नमेंट आई और उन्होंने सारे ह्यूमन राइट्स को ही खत्म कर दिया, लोगों की स्वतंत्रता को खत्म कर दिया। लेकिन वास्तव में अगर आप देखेंगे तो ये रेजोल्यूशन मात्र पेपर पर स्थापित ज्यादा दिखाई देता है, लेकिन एक्चुअल कंडीशन अगर अफगानिस्तान में देखी जाए तो आपको लगेगा कि इस रेजोल्यूशन का कोई खास प्रभाव अफगानिस्तान में देखने को नहीं मिल रहा है। तालिबानी सरकार जो करना चाहती है अफगानिस्तान में वो उसी तरीके से शासन चलाने का प्रयास कर रही है, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक हो गया यूएनएससी रेजोल्यूशन प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। इससे ज्यादा आपको इस टॉपिक में कुछ नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमें डिस्कस करना है वो है इंडिया ऑस्ट्रेलिया ट्रेड पैक्ट। ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आप इसका कंटेक्स्ट समझिए। कंटेक्स्ट ये है कि recently central board of indirect tax and custom के द्वारा कुछ रूल ऑफ ओरिजिन को बनाया गया है। अब ये रूल ऑफ ओरिजिन होते क्या हैं, किस तरीके से ये काम करते हैं, यहां हम इसे डिटेल से समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं बैकग्राउंड की कि आखिर ये रूल ऑफ ओरिजिन कहां से आए हैं और इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है। देखिए, रूल ऑफ ओरिजिन आता है डब्ल्यूटीओ से। डब्ल्यूटीओ ये कहता है जब भी आप किसी कंट्री के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करें तो आप कुछ क्राइटेरिया निर्धारित करें जिससे आपको रूल ऑफ ओरिजिन का पता लगे। मतलब किसी प्रोडक्ट के नेशन का पता लगे कि वो कहां से ओरिजिनेट हुआ है, ठीक है। लाइक अगर आप इंडिया में कोई चॉकलेट इंपोर्ट करते हैं तो इस चॉकलेट का सोर्स जानना बहुत जरूरी होता है। अगर आप इस सोर्स को नहीं जानेंगे तो कोई भी अदर कंट्री आपके देश में अपने प्रोडक्ट को डंप कर जाएगी और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का गलत फायदा उठा लेगी, ठीक है। दूसरी चीज, अब ये आप समझिए कि रूल ऑफ ओरिजिन इंपॉर्टेंट क्यों हो जाते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का, दोनों देशों के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ है। अब ऐसे में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब है कि जब भी ऑस्ट्रेलिया से कोई प्रोडक्ट इंडिया में एक्सपोर्ट किया जाएगा या फिर इंडिया से कोई प्रोडक्ट ऑस्ट्रेलिया में एक्सपोर्ट किया जाएगा तो दोनों ही देश इन्हें व्यापार में कुछ सुविधाएं देंगे, मतलब उन पर टैक्स ड्यूटीज या फिर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो बहुत कम लगाए जाएंगे। ओके, तो दोनों देशों को इससे लाभ होता है, दोनों देशों के बीच में व्यापार बढ़ता है। लेकिन इसका फायदा कोई तीसरी कंट्री भी तो उठा सकती है, लाइक जैसे यहां पर चाइना है।
चाइना को अपने प्रोडक्ट को इंडिया में पहुंचाना है और चाइना से अगर इंडिया में सीधे प्रोडक्ट पहुंचाया जाएगा तो इस पर क्या लगेगा, इस पर रिस्ट्रिक्शन भी लगेंगे और साथ में इस पे, आ, साथ में इस पर ड्यूटीज भी लगेंगी। तो चाइना क्या कर सकता है, चाइना इसका फायदा उठा सकता है ऑस्ट्रेलिया के थ्रू। चाइना अपने प्रोडक्ट को पहले तो भेजेगा ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में अपने प्रोडक्ट को भेज दिया। अब ऑस्ट्रेलिया में बैठा हुआ कोई भी व्यक्ति इस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर सकता है इंडिया में और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का फायदा उठा सकता है। ओके, तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम रूल ऑफ ओरिजिन का कॉन्सेप्ट लागू करते हैं। रूल ऑफ ओरिजिन को लागू करने के लिए 2020 में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा C A R O T A R provisions लागू किए गए थे। तो कारोटार प्रोविजन लागू कर दिए गए हैं इंडिया में। और जब भी कोई एफ टी ए साइन होता है तो हर एफ टी ए का रूल ऑफ ओरिजिन रूल अलग-अलग होता है। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान में रखिएगा। अब चलिए पहले बात कर लेते हैं C A R O T A R कारोटार क्या होता है। देखिए, जब भी हम किसी कंट्री से इंपोर्ट करते हैं तो इंपोर्टर को यह प्रूव करना होता है कि आपने जिस देश से इंपोर्ट किया है उसमें 35% का वैल्यू एडिशन हुआ है कि नहीं हुआ है। इसको प्रैक्टिकल एग्जांपल से समझिए। जैसे मान लीजिए यहां पर है ऑस्ट्रेलिया और यहां है इंडिया, दोनों देशों के बीच में ट्रेड एग्रीमेंट साइन हो गया, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, लेकिन इसका दुरुपयोग आपको बचाना है। तो इंडिया में जब भी कोई व्यक्ति ऑस्ट्रेलिया से कुछ इंपोर्ट करेगा तो यहां का जो इंपोर्टर है उसको यह प्रूव करना पड़ेगा कि हम जो प्रोडक्ट ऑस्ट्रेलिया से मंगा रहे हैं उस प्रोडक्ट में कम से कम 35% का वैल्यू एडिशन ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए इंडिया में कोई व्यक्ति एक मोबाइल का या एक टैबलेट का इंपोर्ट करता है, ठीक है, तो जब आप टैबलेट को इंपोर्ट करते हैं ऑस्ट्रेलिया से तो हो सकता है इस टैबलेट में स्क्रीन चाइना से यूज की गई हो, इसके जो अदर कंपोनेंट हैं उसको यूज किया गया हो कोरिया से, नहीं नॉर्थ कोरिया नहीं, वो तो बम के अलावा कुछ सप्लाई नहीं करते, इसके अलावा हम साउथ कोरिया को ले सकते हैं, ठीक है, उन्होंने सप्लाई किया हो फॉर एग्जाम्पल। और कुछ चीज ऐसी भी हो सकती हैं जो ऑस्ट्रेलिया की अपनी हो। तो जो ये टैबलेट ऑस्ट्रेलिया से इंडिया में भेजा जा रहा है उसमें कम से कम 35% का वैल्यू एडिशन ऑस्ट्रेलिया में होना चाहिए। मतलब इस टोटल टैबलेट का 35% जो कंपोनेंट है या तो वो ऑस्ट्रेलिया का हो या फिर वहां पर इसमें वैल्यू एडिशन किया गया हो। वैल्यू एडिशन का मतलब है इसमें कंपोनेंट को ऐड किया गया हो लगभग 35%, ठीक है, तभी हम ये मानेंगे कि ये ऑस्ट्रेलिया का प्रोडक्ट है और इसको आप इंडिया में इंपोर्ट करते हैं तो आपको एफटीए की सुविधा मिलेगी, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की सुविधा मिलेगी और आपको एक्स्ट्रा ड्यूटी यहां पे करने की जरूरत नहीं होगी।
ठीक है, अगर ऐसा हो, दूसरा केस हम लेते हैं कि मान लीजिए इस टैबलेट को इंपोर्ट करने में केवल 20% वैल्यू एडिशन ही ऑस्ट्रेलिया में हुआ है और बाकी का जो 80% है वो अदर कंट्री का कंट्रीब्यूशन है। तो ऐसे में जब ये इंपोर्टर ऑस्ट्रेलिया से उस टैबलेट को इंपोर्ट करेगा तो इसको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का लाभ नहीं मिलेगा, इसको एक्स्ट्रा ड्यूटी पे करनी ही पड़ेगी। ठीक है, आई होप कि अब आपको रूल ऑफ ओरिजिन अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, पहले क्या होता था, पहले जो कंट्री से आप एक्सपोर्ट करते थे, मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया से आप इंपोर्ट कर रहे हैं किसी टैब को, तो ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक ओरिजिन सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाता था और फिर आप किसी प्रोडक्ट को अपने देश में इंपोर्ट कर सकते थे। लेकिन अब इस कॉन्सेप्ट को कैंसिल कर दिया गया है क्योंकि हो सकता है कि इसका मिसयूज कर लिया जाए। ठीक है, I hope, uh, this is clear. चलिए UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देख लेते हैं। एक 2016 का ये क्वेश्चन था और क्वेश्चन है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप नाम का एक टर्म न्यूज़पेपर में यूज होता है, ये किन कंट्रीज या ग्रुप ऑफ कंट्रीज के बीच में, अ, यूज होता है। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। लेकिन अगर हम सिमिलर टाइप के क्वेश्चन को सोचें कि और इस टाइप का क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है क्या, तो बिल्कुल यहां फ्रेम हो सकता है India Australia free trade agreement में, क्योंकि इस एग्रीमेंट का नाम है ECTA। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि economic cooperation and trade agreement जो न्यूज़पेपर में अक्सर देखा जाता है, ये भारत के साथ किस देश का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। ऑप्शन लिखे होंगे कोरिया, जापान, यूएस, ऑस्ट्रेलिया। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये ऑस्ट्रेलिया के साथ हमने साइन किया है और ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। एफटीए का मतलब क्या होता है? एफटीए का मतलब होता है दोनों कंट्री एक दूसरे के साथ कुछ ट्रेड बैरियर को कम करती हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर ड्यूटीज को कम करती हैं, इसी चीज को हम एफटीए कहते हैं। ये अगेंस्ट होता है किसके? ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म या फिर इकोनॉमिक आइसोलेशनिज्म का। अब ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म का कॉन्सेप्ट क्या कहता है? ये ये कहता है कि हम अपने देश की इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट करने का काम करेंगे। ओके, तो अगर मान लीजिए कोई प्रोडक्ट ऑस्ट्रेलिया से आ रहा है इंडिया में, तो हम उसको इंडिया में एंटर नहीं होने देंगे, उस पर ड्यूटी ज्यादा लगा देंगे ताकि वो इंडिया में एंटर ही ना कर पाए, उसको कोई खरीद ही ना पाए। ओके, तो इसको कहते हैं प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी। तो एफटीए बिल्कुल इसके अगेंस्ट होता है क्योंकि वहां पर तो हम एक दूसरे के व्यापार को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, हम उनको सुविधाएं दे रहे हैं, हम टैक्स कम ले रहे हैं, ड्यूटी कम ले रहे हैं। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के ट्रेड की बात करें, जिसको आप एग्जाम में सीधे यूज कर सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन आए तो, तो ऑस्ट्रेलिया भारत का सेवनटीन्थ लार्जेस्ट पार्टनर है। काफी दूर है, सेवनटीन्थ इतना क्लोज भी नहीं होता है। लेकिन अगर आप ऑस्ट्रेलिया के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो भारत ऑस्ट्रेलिया का नाइन्थ लार्जेस्ट पार्टनर है। ओके, तो ये दोनों के रिलेशन को दिखाता है। इसके अलावा अगर हम बायलैटरल ट्रेड की बात करें, व्यापार कितना हुआ था गुड्स एंड सर्विसेज दोनों का, तो 2021 के डाटा की बात करूं तो दोनों देशों के बीच में व्यापार हुआ था लगभग 27.5 बिलियन डॉलर का, और ये अपने आप में काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस बता रहा है एफटीए एग्रीमेंट से। तो एफटीए एग्रीमेंट के बाद ये जो व्यापार है इसके बढ़ने की और ज्यादा संभावना हमें यहाँ देखने को मिलेगी, ठीक है। ये टॉपिक आपका डन हो गया। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। अब देखिए ये जो टॉपिक है ये इंडिया और अफ्रीका के रिलेशन को लेकर है। इसको हमने एडिटोरियल डिस्कशन में भी कंप्लीट किया था। आई थिंक 28 तारीख का एडिटोरियल डिस्कशन होगा, उसमें शायद इसको डन कर लिया गया है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ करने क्या वाले हैं, हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देखने वाले हैं इन टॉपिक्स पर बेस्ड। 2014 एंड 2015 दोनों ही ईयर्स में रिपीटेड क्वेश्चन पूछा गया था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और अफ्रीका के रिलेशन पर। तो यहाँ देखिए इकोनॉमिक स्पेस देखता है इंडिया अपना अफ्रीकन कंट्रीज में, तो इसके बारे में आपको कुछ लिखने को बोला गया था। दूसरा जो क्वेश्चन है वो 2015 का है, इसमें बोला गया था इंडिया के इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा हैं अफ्रीका में, इसके कुछ लाभ भी हैं और इसके कुछ नुकसान भी हैं, आपको इसे क्रिटिकली एग्जामिन करना था। तो हम यहाँ पर सेकंड वाले क्वेश्चन को बेसिकली डील करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए अगर हम इसमें इंट्रो की बात करें तो आप इसको कैसे कैसे लिख सकते हैं। देखिए आईआर जब आप पढ़ रहे हैं तो पढ़ तो लेंगे, लेकिन उसके बाद जब आंसर राइटिंग करने का प्रयास आएगा तो आप वहां पर पेन भी नहीं चला पाएंगे। अक्सर ये प्रॉब्लम देखी जाती है स्टूडेंट में। तो मेरा प्रयास ये है कि आपको जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता रहे मैं आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कराता रहूं, ताकि आप लोग सही तरीके से एक राइट फ्रेम में क्वेश्चन को लिख पाएं। तो अगर इंट्रोडक्शन की बात करें तो इंडिया और अफ्रीका एक दूसरे के क्लोज क्यों आ रहे हैं ये आपको बताना पड़ेगा। तो इसमें कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे दोनों ही कंट्रीज हिस्टोरिकली कॉलोनियलिज्म से प्रभावित रही हैं, साथ में दोनों ही कंट्रीज के कॉमन इंटरेस्ट हैं, साझा हित हैं, दोनों ही डेवलपिंग कंट्रीज हैं। ऐसे ऐसे वर्ड्स के साथ आप इंट्रोडक्शन को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो हैं दोनों देश यानी कि इंडिया और अफ्रीका एक दूसरे के क्लोज आ रहे हैं। दूसरा रीजन हम यहां क्या लिख सकते हैं, जैसे इकोनॉमिक फैक्टर्स के बेसिस पर भी आप लिख सकते हैं कि अफ्रीका में नेचुरल रिसोर्स बहुत ज्यादा है, जिसका प्रयोग भारत अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए कर सकता है। और तीसरी चीज इंट्रोडक्शन लिखने में आप ये भी कर सकते हैं, थर्ड टाइप की बात करें तो इसमें कोई करंट अफेयर्स का कंटेक्स्ट हो, कुछ दोनों देशों के बीच में मीटिंग हुई हो, तो उसका भी रेफरेंस देके आप इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो तीन तरीके से आप इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं इंडिया और अफ्रीका का। अगर बॉडी की बात करें तो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सीधे आपसे कुछ पूछा गया है कि पॉजिटिव इंपैक्ट क्या है दोनों देशों के बीच रिलेशन के और नेगेटिव पहलू क्या है। तो सीधे सीधे हम पहले पॉजिटिव पहलू की बात कर लेंगे, उसके बाद नेगेटिव पहलू की बात कर लेंगे। सो पॉजिटिव में क्या हो सकता है, जैसे कि पहला तो इकोनॉमिक फैक्टर हो गया इकोनॉमिक फैक्टर में यहाँ जो अफ्रीका के नेचुरल रिसोर्स हैं उसका यूज हम अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए कर सकते हैं, पहली चीज हो गई। दूसरा, भारत अपनी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए अफ्रीका को यूज कर सकता है। क्यों? क्योंकि अभी तक हम मिडिल ईस्ट कंट्री पर ज्यादा डिपेंडेंट हैं अपनी ऑयल सप्लाई के लिए। तो अगर आप अफ्रीका के साथ अपने रिलेशंस को बेटर करते हैं तो आप ऑयल सप्लाई वहां से भी कर सकते हैं, तो ऐसे में आपकी एनर्जी सिक्योरिटी मजबूत होगी। दूसरा, यहां पर नेचुरल रिसोर्स के रूप में यूरेनियम भी पाया जाता है। यूरेनियम के अच्छे खासे भंडार हैं और ये भी आपकी एनर्जी सिक्योरिटी को कंप्लीट करने में काफ़ी हेल्प करेंगे। और साथ में ये यूरेनियम का जो भंडार है इनके पास, वो एनवायरमेंट रिलेटेड प्रॉब्लम को भी कम करने का प्रयास करेगा। तो एक तो हो गया, अ, यहाँ पे ये। उसके बाद अफ्रीकन कंट्रीज का हमें सपोर्ट चाहिए और कह सकते हैं कि अफ्रीकन कंट्रीज हमें सपोर्ट करती भी हैं यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट सीट के लिए। उसके अलावा दोनों देशों के साझे हित हैं एनवायरमेंट प्रोटेक्शन पर भी। इसके बाद सिक्योरिटी के लेवल पर भी आप देख सकते हैं, क्योंकि ये जो एरिया है हम जो शेयर करते हैं इंडियन ओशन वाला, ये आगे जाकर अफ्रीकन कंट्रीज के साथ टच होता है, ठीक है। तो ऐसे में अगर आपको इंडियन ओशन की सिक्योरिटी करनी है तो आपके रिलेशन अफ्रीकन कंट्रीज के साथ बेहतर होने चाहिए। और इसमें आप लोग एक एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, जैसे इंडिया अफ्रीका ग्रोथ कॉरिडोर, ठीक है, इसको भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो काफी बेहतर रिलेशन आपको दिखाई देंगे दोनों कंट्रीज के बीच में। लेकिन निगेटिविटी कहाँ पर है, दोनों देशों में प्रॉब्लम कहाँ कहाँ पर है, तो एक तो भाई टेररिज्म काफी ज्यादा प्रभावित करता है अफ्रीका को, वहां पर अक्सर इनस्टेबिलिटी बनी रहती है, ठीक है, अनस्टेबल रहता है अफ्रीका टेररिस्ट अटैक की वजह से। वहां ह्यूमन राइट का वायलेशन काफी ज्यादा होता है, और जब ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है तो ऐसे में इंडिया वहां पर कैसे अपने संबंधों को बेहतर कर सकता है। तीसरा फैक्टर यहां पर नेगेटिव में जो आ जाता है वो है चाइना कार्ड।
तो चाइना का फैक्टर क्या है? चाइना अपनी प्रेजेंस को लगातार अफ्रीका में बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, वहां पर नेचुरल रिसोर्स बहुत ज्यादा हैं, तो चाइना ये चाहता है अपनी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए ज्यादा से ज्यादा संबंधों को बेहतर किया जाए अफ्रीकन कंट्रीज के साथ। वो वहां पर इन्वेस्टमेंट भी ज्यादा करता है, लेकिन इंडिया का इन्वेस्टमेंट इतना ज्यादा अफ्रीका में नहीं है। ये भी इंडिया के लिए एक प्रकार का चैलेंज बना हुआ है। सेकेंड चीज, टेररिज्म में ही अगर आप कुछ एग्जाम्पल भी लिखना चाहें तो आप कई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के नाम लिख सकते हैं, जैसे आईएसआईएस का प्रभाव यहाँ पर देखा जाता है। इसके अलावा बोको हराम नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उसका आप नाम लिख सकते हैं। तो ये भी एक प्रकार की चैलेंज वहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद वीज़ा रूल्स को लेकर भी कुछ चैलेंजेस बने हुए हैं। फ्री अगर हम लोग मूवमेंट करना चाहें वहाँ पर तो वीज़ा अवेलेबिलिटी में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है। तो डायस्पोरा को लेकर आप प्रॉब्लम लिख सकते हैं। तो इस तरीके की कुछ प्रॉब्लम्स हैं जिनको आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा कुछ बॉडी रहेगा। इसके बाद अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो कंक्लूजन में आपको ये लिखना चाहिए कि चूंकि भारत तेजी से ग्रो करने वाली इकोनॉमी है, ऐसे में भारत की डिपेंडेंस नेचुरल रिसोर्सेज पर ज़्यादा है और चूंकि ग्रीन रिसोर्सेज हमें चाहिए तो ऐसे में ग्रीन रिसोर्सेज को प्राप्त करने के लिए अफ्रीका हमारा काफ़ी अच्छा पार्टनर हो सकता है। तो भारत को अफ्रीका के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने का लगातार प्रयास करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके का एक कंक्लूजन आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। इसके अलावा हमें इस वीक कुछ नहीं डिस्कस करना। नेक्स्ट वीक मिलते हैं न्यू टॉपिक्स के साथ। अगर आपको कोई डाउट हो किसी भी टॉपिक में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। ओके, चलिए, thank you so much and have a nice day.